भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जिस तरह से cbi और ed का चक्रव्यूह बिछाया था, सत्रह महीने में भी भारतीय जनता पार्टी की एजेंसियों को manish sisodia के खिलाफ एक रुपए का सबूत नहीं मिला। दर दर भटकती रही। manish sisodia जी के घर से लेकर के, बैंक से लेकर के, गांव से लेकर के पूरे देश के अंदर जहां जहां manish sisodia के मोबाइल में जिसका जिसका नंबर मिला, किसी का सामने से और किसी से पीछे से हर जगह छापेमारी की गई। इस देश के अंदर चारों तरफ चप्पे चप्पे पर जहां manish sisodia के कदमों के निशान थे, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने और देश के माननीय प्रधानमंत्री जी की जितनी ताकत थे सारी ताकत लगा ले। कल भाजपा के नेता कह रहे थे जमानत ही तो मिली है, ये जमानत नहीं है, manish sisodia की जमानत अगले विधानसभा में भाजपा के जमानत जब्त होने का लाइसेंस मिला है। manish sisodia जी की जमानत इस तानाशाही के सारे ताकत, सारे तिकड़म, सारे षड्यंत्र की समाप्ति की घोषणा हुई है। याद करो manish sisodia जी के गिरफ्तारी के बाद ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से ट्रायल कोर्ट, ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से ट्रायल कोर्ट, ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से supreme court. Bharatiya Janata party सोचती थी कि इस चक्रव्यूह का कभी अंत नहीं होगा। manish sisodia की जमानत इस बात का भी ऐलान है, तानाशाही कितनी भी ताकतवर हो वो पराजित होती है, और सत्य कितना भी धुंधला हो, कितना भी झुठलाया जाए, कितना भी छुपाया जाए, सत्य की जीत होती है। सत्रह महीने बाद भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर ना तो ed के पास ना तो cbi के पास कोई प्रमाण, कोई सबूत नहीं मिला। लेकिन सत्रह महीने manish sisodia के जिंदगी को जिस तरह से इस कीमती क्षणों को जो दिल्ली की जनता के काम के लिए समर्पित था, एक एक दिन, एक एक पल, एक एक घंटा भारतीय जनता पार्टी ने उस समय का कत्लेआम किया है।
अरे दिल्ली के लोगों ने तो प्रचंड बहुमत से आम आदमी पार्टी की arvind kejriwal जी के नेतृत्व में सरकार बनाई। arvind kejriwal जी के नेतृत्व में आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिलो जान से दिल्ली के लोगों के लिए काम किया। इन सारे षड्यंत्रों के बावजूद, सत्येंद्र जैन जी को जेल में रहने के बावजूद, 17 महीने से manish sisodia जी को जेल में रहने के बावजूद, मार्च से arvind kejriwal के जेल में रहने के बावजूद, 6 महीने संजय सिंह जी को जेल में रहने के बावजूद, मैं भाजपा के लोगों को विनम्रता से चैलेंज देकर कहना चाहता हूं, 10-10, 20-20, 30-30 साल से तुम्हारी राज्यों में सरकार है, केंद्र में भी तुम्हारी तीसरी बार सरकार बन गई। सारे षड्यंत्रों के बावजूद अगर दिल्ली के arvind kejriwal की सरकार के काम को एक तराजू पर रखोगे और भारतीय जनता पार्टी के सभी राज्यों की सरकारों का काम दूसरे तराजू पर रखोगे, जेल के बावजूद भी केजरीवाल का काम तुम पे भारी पड़ेगा, उसका मुकाबला तुम नहीं कर सकते।